Hey guys, what's up, क्या हाल चाल, welcome back to our channel. मेरा नाम है संचित ग्रोवर। इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं CA Foundation स्टूडेंट्स के साथ, जिनका कुछ दिनों बाद सितंबर 2024 अटेम्प्ट होने वाला है। इस वीडियो के अंदर मैं डिस्कस करूंगा आपका पेपर नंबर 4 के बारे में, that is business economics. हम डिस्कस करेंगे इस सब्जेक्ट का डिटेल्ड ABC analysis. अब जिन बच्चों को ये नहीं पता ABC analysis क्या होता है, जल्दी से बता देता हूं। हम अपने पूरे इकोनॉमिक्स के सिलेबस को, 100 मार्क्स के सिलेबस को 3 कैटेगरी में डिवाइड करने वाले हैं। कैटेगरी ए, जिसमें हम कुछ ऐसे चैप्टर्स डालेंगे जो वेटेज में हाई हैं मगर जिन पे टाइम कंपैरेटिवली कम लगेगा। तो ऑब्वियसली बात है, पहले हम उन चैप्टर्स को फोकस करेंगे जो हमें अच्छे खासे मार्क्स दिलवा देंगे बट हमारा कम समय लेंगे। कैटेगरी बी में वो चैप्टर्स जिनकी वेटेज भी ठीक ठाक है बट वो टाइम भी ठीक ठाक लेंगे, मतलब moderate weightage but high in time, उनको कैटेगरी बी में रखेंगे, उनको सेकंड प्रायोरिटी देंगे। और कैटेगरी सी में रखेंगे वो चैप्टर जो मेहनत थोड़ा ज्यादा लेंगे बट उस मेहनत के हिसाब से उतने मार्क्स शायद ना दें, उसको हम लास्ट प्रायोरिटी देंगे। ध्यान दीजिएगा, तीनों कैटेगरी में जो चैप्टर्स हैं, इसका मतलब ये नहीं कि कैटेगरी सी वाले नहीं करने, कैटेगरी बी वाले नहीं करने, सिर्फ कैटेगरी ए वाले करके चले जाने हैं, मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा। सिलेबस हमें पूरा करना है, 100 मार्क्स का सिलेबस करके आएंगे, 90 अबव मार्क्स का, 95 अबव का पेपर अटेम्प्ट करके आएंगे, तभी हम अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाएंगे। तो करने सारे चैप्टर हैं, बट क्योंकि आपके पास इस समय लिमिटेड समय है तो it is important that आप अपने समय को ढंग से यूज करें। तो let's start. सबसे पहला नंबर किसका आता है हमारा? कैटेगरी ए का। यहां पर मैं कौन से चैप्टर डालना चाहूंगा? सबसे पहले माइक्रो के 3 इंपॉर्टेंट चैप्टर, चैप्टर नंबर 2, चैप्टर 3 और चैप्टर 4। इनको मैं जब भी बोलता हूं हमेशा सीक्वेंस में बोलता हूं। जिन बच्चों ने हमसे क्लासेस ली हैं उनको मैंने बता रखा है, इनके कॉन्सेप्ट्स आपस में इंटर रिलेटेड हैं, तो इनको जब भी करो सेम सीक्वेंस में करो और इनकी वेटेज भी अच्छी खासी है। चैप्टर 2 के अंदर 3 यूनिट्स हैं बट बहुत ही इजी यूनिट्स हैं। और न्यू कोर्स के अंदर एक डिमांड फॉरकास्टिंग का चैप्टर टॉपिक हुआ करता था चैप्टर 2 में, वो भी डिलीट हो गया, तो उस वजह से चैप्टर 2 की क्या कहते हैं जो कवरेज है वो थोड़ी कम हो गई है, बट वेटेज में अभी भी कितने मार्क्स का है? 10 मार्क्स का है। फिर चैप्टर 3 की बात करूं, बहुत ही छोटा चैप्टर है, कॉस्ट और हमारा प्रोडक्शन वाला, अगेन इसकी भी 10 मार्क्स की वेटेज है। और चैप्टर नंबर 4 मैं कहूंगा ऊपर वाले दोनों चैप्टर से भी छोटा है कंपैरेटिवली, क्योंकि इसके अंदर कहने के लिए 3 यूनिट्स हैं बट मार्केट वाला जो यूनिट है वो तो बहुत ही छोटा, जल्दी हो जाता है। और यूनिट नंबर 2 रेवेन्यू वाला हार्डली हमारा 5 या 7 पेज का यूनिट है। जो मेहनत लगती है वो यूनिट नंबर 3 में लगती है, जहां पे अलग अलग तरह की मार्केट फॉर्म्स हम डिस्कस करते हैं। बट डिस्पाइट that, अगर आपने पहले 2 यूनिट में कॉस्ट वगैरह के कॉन्सेप्ट ढंग से पढ़ रखे हैं, सप्लाई के कॉन्सेप्ट ढंग से पढ़ रखे हैं, तो आपको ये करने में ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। तभी मैं कह रहा हूँ तीनों यूनिट्स को एक साथ रिवाइज करो, लिंकिंग भी सही बैठेगी और आपको ये 35 मार्क्स दिलवा देंगे बढ़िया से। ठीक है जी। इसके बाद अगला नंबर क्या है? मैक्रो इकोनॉमिक्स में मेरा सजेशन ये रहेगा, आप पहले चैप्टर नंबर 6 कीजिए, क्योंकि चैप्टर नंबर 6 है ना जो, उसमें 2 यूनिट हैं। एक तो जीडीपी कैलकुलेशन वाला है जिसमें न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आते हैं और आपके कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन भी आते हैं, और साथ में कीनीशियन थ्योरी। मैं तो ये कहता हूं मैक्रो इकोनॉमिक्स का बेस है कीनीशियन थ्योरी, क्योंकि बाकी सारे चैप्टर कहीं ना कहीं यहां से लिंक्ड है। तो मैक्रो की शुरुआत भी यहां से होगी। और बढ़िया बात सुनो, 15 मार्क्स की वेटेज रखता है ये चैप्टर, दोनों यूनिट्स, तो मार्क्स भी अच्छे दिलवा देगा। जैसे ही आप चैप्टर 6 करते हो ना, उसके डायरेक्टली लिंकिंग है चैप्टर नंबर 5 की।
अगेन चैप्टर 6 आपने अच्छे से कर लिया तो चैप्टर 5 करने में आपको दिक्कत ही नहीं आएगी। इनफैक्ट मैंने आपको जब चैप्टर 6 कराया था, जिन बच्चों ने मुझसे क्लासेस ली हैं उनको याद होगा, चैप्टर 5 हमारा मात्र 3 या 4 क्लासेस में हो गया था, क्योंकि एवरीथिंग is linked. अगर आपने लॉजिक समझ लिया चैप्टर 6 में तो चैप्टर 5 में दिक्कत नहीं आएगी। और जो चैप्टर 5 के अंदर मैं दो आपको अच्छे से फ्लो चार्ट्स बनवाता हूँ, अगर आप वो देख लोगे तो वैसे ही आपका आधा चैप्टर वहां से ही हो जाएगा। तो इसको मैं इसलिए नहीं डाल रहा, ये वेटेज में हाई है, इसको मैं इसलिए कर रहा हूँ ये फ्री में हो जाएगा, चैप्टर 6 के साथ साथ फ्री में हो जाएगा। तो मैं 6 और 5 एक साथ देखूं तो 20 मार्क्स की वेटेज हो जाएगी। इसके अलावा चैप्टर नंबर 1 वेटेज में सिर्फ 5 मार्क्स का है, बट बहुत ही ईजी है क्योंकि उसके अंदर बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं और साथ साथ कैपिटलिज्म, सोशलिज्म और मिक्स्ड इकोनॉमी वो वाला टॉपिक है जहां से मेनली सवाल आते हैं। इधर से माइक्रो, मैक्रो और पॉजिटिव नॉर्मेटिव वाली डिस्कशन अगर आप कर लो तो ये चैप्टर हार्डली 1 घंटे से भी कम लेता है रिवीजन करने में और हमारा 5 नंबर दिलवा देता है। तो इस तरह से मैंने मिक्स बैग बना दिया कुछ चैप्टर्स का जो हाई इन वेटेज है और कुछ जो इजी इजी हैं बट 5-5 मार्क्स की वेटेज है, जिससे आपके कैटेगरी ए के टोटल वेटेज, कंबाइंड वेटेज कितनी हो गई, 60 मार्क्स की हो गई। इनको सबसे पहले आप फोकस करेंगे। उसके बाद आएंगे अगले 3 चैप्टर्स के ऊपर जो मेहनत भी मांगेंगे बट 10-10 मार्क्स भी दिलवाएंगे। चैप्टर नंबर 8 टोटली मनी के ऊपर है, money demand, money supply and monetary policy. Not, I would say not a tough chapter because इसके अंदर न्यूमेरिकल क्वेश्चन वगैरह भी आते हैं, बट स्टिल टाइम लेगा, इसलिए मैंने कैटेगरी बी में डाल दिया। चैप्टर नंबर 9, कोई भी यूनिट चैप्टर नंबर 9 में मुश्किल नहीं है, बट हर यूनिट अपने आप में अच्छा खासा समय लेगा और क्योंकि 5 यूनिट्स हैं तो हार्डली एक यूनिट की 2 मार्क्स के 3 मार्क्स की वेटेज होएगी, तो टाइम ज्यादा ले रहा है, इजी है बट कैटेगरी बी में डाला क्योंकि ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, वेटेज सिर्फ 10 मार्क्स देता है। और chapter number 7 again time consuming because इसके अंदर आपके टैक्सेस की डिस्कशन भी है, फिस्कल फंक्शंस की डिस्कशन भी है, आपके मार्केट फेलियर की डिस्कशन भी है, फिस्कल पॉलिसी भी है, तो टाइम ज्यादा लेगा मगर मार्क्स कितने देगा 10। इनको छोड़ना नहीं है क्योंकि हैं ये तीनों के तीनों चैप्टर ईजी बट आपको 30 मार्क्स दिलवा देंगे। ठीक है जी। फिर लास्ट आता है चैप्टर नंबर 10, इसको लास्ट में मैंने इसलिए रखा है, आप सबको पता ही है। Chapter number 10 is Indian economy. Data से भरा पड़ा है, बहुत सारा डेटा है जो आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा याद करना पड़ेगा। बहुत सारी स्कीम्स के नाम हैं जो आपको स्कीम्स कौन से सेक्टर के लिए निकाली गई हैं, क्या ऑब्जेक्टिव है उन स्कीम्स का, कुछ जगह पे स्कीम्स की फुल फॉर्म, ये सब याद रखना पड़ेगा क्योंकि उस डेटा को कहीं ना कहीं याद करना है, तो इसको मैंने लास्ट में रखा है। But please take care, you can't ignore this chapter because ये भी 10 मार्क्स का है। तो this is how I believe आपको प्रिपरेशन करनी चाहिए। एज I always say, कोई सेट तरीका नहीं होता, कोई बेस्ट तरीका नहीं होता, बट मेरे हिसाब से जिस तरह से हमारी सोच चलती है पढ़ने की, ये तरीका ऑप्टिमम तरीका है। अब अपार्ट फ्रॉम this method, अगला सवाल ये आता है बच्चों का, सर पढ़ना कैसे है इकोनॉमिक्स को? देखिए, सबसे पहले बात तो मैं ये कहूंगा, अगर आपको इकोनॉमिक्स की क्लासेस लिए, इकोनॉमिक्स जब आपने पहले पढ़ी थी उसको कभी समय बिताए काफ़ी समय हो गया है। तो अब क्योंकि आपके एग्जाम पास में आ रहे हैं, अब अगर आप डायरेक्ट बुक से पढ़ने बैठ जाएंगे तो शायद आपको हर चैप्टर पे टाइम ज़्यादा लगे और उतना टाइम हमारे पास है नहीं। तो मेरी एडवाइस ये रहेगी, सबसे पहले जब आप रिवाइज करो आप मैराथन्स उठा लो। हमने डिटेल्ड मैराथन में सारे चैप्टर डिस्कस कर रखे हैं, कोई भी चैप्टर छोड़ने का इतना सा भी मन करे ना, उसकी मैराथन देख लो, आपको मैराथन वो इतना इजी लगेगा चैप्टर और आपका पूरा डिटेल्ड कवरेज हो जाएगी। हमारे मैराथन के 3 पार्ट्स हैं, इतनी डिटेल्ड मैराथन मुझे नहीं लगता आपको यूट्यूब पे कहीं पर भी मिलेगी। आप मैराथन से एक चैप्टर देखो, और मैं मैराथन देखने का मतलब ये नहीं कह रहा कि 12 घंटे मैराथन ही देखते रहो, आप एक पूरा चैप्टर करो और साथ साथ उसके बाद अपनी बुक को रीड करो। ये दो चीजें करनी है आपको। देखो आपको ना इकोनॉमिक्स के अंदर रटना नहीं है, क्योंकि हमें अल्टीमेटली कोई डिस्क्रिप्टिव आंसर नहीं लिखने, हमें ऑब्जेक्टिव आंसर लिखने हैं। तो रटना बिल्कुल मत, मैराथन से पढ़ो, साथ में बुक से रीड करते चलो। और बिल्कुल एक्सट्रीम केस आ गया, टाइम बिल्कुल नहीं मिल रहा, वो चैप्टर छोड़ने का मन कर रहा है, चुपचाप 1.5x पे मैराथन देख लो, मगर प्लीज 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 कुछ छोड़कर नहीं जाना। अगला सवाल बच्चों का आता है, सर एमसीक्यू क्वेश्चन कहां से प्रैक्टिस करें? नो डाउट आपको ICAI study mat के क्वेश्चन तो करने ही करने हैं, ये तो मैंडेटरी हैं। और इसके अलावा आप कोशिश करो पास्ट ईयर के, पास्ट ईयर आपको पता है अभी तक पेपर ICAI ले जाने नहीं देता था, तो MTP और पास्ट ईयर जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है वो आपको करने हैं। ये दो चीज तो आप करो, कोशिश करनी ही करनी है, ये मैंडेटरी है, इसकी कोशिश करनी है। और इसके बाद आपके पास अगर टाइम बचता है तो कुछ एडिशनल क्वेश्चंस भी हर चैप्टर के आपको करने चाहिए। और ये तीनों चीजें हमने अपने क्वेश्चन बैंक में डाल रखी है। तो अगर आप देखोगे हमारे क्वेश्चन बैंक में हर चैप्टर के अंदर हमने तीनों सेक्शन डिवाइड कर रखे हैं। जिन बच्चों के पास, जिन्होंने हमसे क्लासेस लिए उनके पास तो क्वेश्चन बैंक ऑलरेडी है, जिनके पास हमारा क्वेश्चन बैंक नहीं है उनके लिए हम अपना पूरा का पूरा question bank free of cost अपनी ऐप पर अपलोड कर रहे हैं। इस क्वेश्चन बैंक के अंदर आपको complete chapter wise with solution आपको पास्ट ईयर क्वेश्चन मिल जाएंगे, एडिशनल क्वेश्चन भी मिल जाएंगे, आपको क्वेश्चंस के मामले में कोई कमी नहीं रहेगी, उतने क्वेश्चन कर लो, you are good to go. तो हमारी ऐप है CA Knowledge Portal, जो हमारा यूट्यूब चैनल का नाम है वही हमारी ऐप है। आप इस ऐप पर जाएंगे, साइन अप करने के बाद फ्री स्टडी मटेरियल सेक्शन के अंदर आपको हमारा क्वेश्चन बैंक मिल जाएगा, आप उसको चैप्टर वाइज अटेम्प्ट कर सकते हैं। सो that was all जो मैं आपको बताना चाहता था। प्लीज इस तरह से आप पढ़ाई करिए। और अगेन I am saying, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको चैप्टर छोड़ के जाएंगे, आप 100 मार्क्स की कवरेज करके जाएंगे। अगर टाइम नहीं बचेगा तो आप उसको मैराथन से करके जाएंगे, बट छोड़ के नहीं जाएंगे। All the very best, see you in the next video, take care, bye bye.